Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज हम 22 दिसंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसका रिवीजन किया जाएगा, तो आप रिवीजन जरूर करिएगा। इसके अलावा जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो वो आप हमारे एप्लीकेशन से कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय कहां खोला गया है? आंसर हो जाएगा महू। महू किस राज्य में है? तो यह मध्य प्रदेश में है। तो महू में भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय खोला गया है। दोस्तों, इन्फेंट्री का मतलब होता है पैदल सेना। तो भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री यानी पैदल सेना रिसर्च सेंटर और संग्रहालय इंदौर जिले के महू छावनी में स्थापित किया गया है। इसको 17 दिसंबर 2022 को जनता के लिए खोल दिया गया है। दोस्तों, इस संग्रहालय को the infantry school Mhow के तत्वाधान में स्थापित किया गया है। इस संग्रहालय में उन्नीस सौ सैंतालीस, अ, सत्रह सौ सैंतालीस से लेकर के 2020 तक इन्फेंट्री कोर के इतिहास को दर्शाया गया है। इसके अलावा बहुत सारी मूर्तियां लगाई गई हैं, दीवारों पर चित्र बनाए गए हैं और दोस्तों मूर्तियों के माध्यम से, फोटो के माध्यम से जो हमारे वीर सैनिक हैं उनकी वीरता और बहादुरी के किस्से भी बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, गुड गवर्नेंस वीक कब से कब तक मनाया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा 19 से 25 दिसंबर 2022 के बीच में। तो गुड गवर्नेंस वीक जो है वो 19 से 25 दिसंबर 2022 के बीच में मनाया जा रहा है। और दोस्तों इसे हम सुशासन सप्ताह के नाम से भी जानते हैं। याद रखिएगा, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस पर सुशासन दिवस मनाया जाता है, तो इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। तो इसी को याद करने के लिए ही हर साल गुड गवर्नेंस वीक, अ, मनाया जाता है। पिछली साल यानी 2021 से इसकी शुरुआत हुई थी। 2021 में यह 20 से 26 दिसंबर 2021 तक मनाया गया था, आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक पार्ट के रूप में। दोस्तों 2022 में जो केंद्रीय मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उनके द्वारा 5 दिन का एक अभियान शुरू किया गया है इसी गुड गवर्नेंस वीक में। तो इस अभियान का नाम क्या है याद रखिएगा, प्रशासन गांव की ओर अभियान। ठीक है दोस्तों, तो इस अभियान को किसने शुरू किया है या किसने इसका उद्घाटन किया है? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इसका उद्घाटन किया है।
अगला प्रश्न है, प्रोजेक्ट 75 के तहत किस पनडुब्बी को हाल ही में नौसेना में शामिल किया गया है? आंसर है इसका बागीर। तो बागीर नाम की जो पनडुब्बी थी उसे हाल ही में नौसेना में शामिल किया गया है। देखिए दोस्तों, भारत में एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका नाम है प्रोजेक्ट 75। तो इसके अंतर्गत छह पनडुब्बियों का निर्माण होना है और ये जो छह पनडुब्बियां होंगी ये स्वदेशी रूप से बनी होंगी, यानी इसमें जो सामान यूज किया जाएगा वो भारत का ही होगा। तो अधिकतर सामान भारत का होगा, तो ये स्वदेशी रूप से निर्मित की जा रही हैं। और दोस्तों जो प्रोजेक्ट 75 है इसमें जो पनडुब्बियां बन रही हैं उनको मैसर्स नेवल ग्रुप फ्रांस के सहयोग से Mazagon Dock ship builders limited Mumbai में बनाया जा रहा है। ठीक है, जो प्रोजेक्ट 75 है इसके तहत अब तक पांच पनडुब्बियां बनकर के तैयार हो गई हैं और नौसेना में भी शामिल हो गई हैं। तो वो कौन कौन सी पनडुब्बियां हैं? कलवरी, खंडेरी, करंज, बेला और बागीर। आने वाले समय में छठवीं जो पनडुब्बी होगी उसका नाम होगा बागसीर। क्या नाम होगा दोस्तों? बागसीर। तो इसका अभी ट्रायल चल रहा है, आने वाले समय में इसको भी नौसेना में शामिल किया जाएगा। अगला प्रश्न है, गगनयान किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? तो इसका आंसर होगा 2024 तक। तो गगनयान को 2024 तक लॉन्च किया जाएगा। ये किसने बताया है? तो केंद्रीय राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार के डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो उन्होंने कहा है कि भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन गगनयान को 2024 की चौथी तिमाही में लॉन्च करने का लक्ष्य रखा गया है। उन्होंने यह जानकारी लोकसभा में 21 दिसंबर 2022 को दी है। दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के अनुसार L M V three rocket का उपयोग करके इस गगनयान मिशन को लॉन्च किया जाएगा। इसके लिए दोस्तों चार भारतीय वायुसेना के जो पायलट हैं उनको ट्रेनिंग दी जा रही है और ये ट्रेनिंग रूस में दी जा रही है। देखिए दोस्तों, कुछ और इंपॉर्टेंट जानकारी डिस्कस करते हैं। तो वर्तमान में केवल तीन देश ऐसे हैं जिन्होंने अंतरिक्ष में मानव को भेजा है, वो है अमेरिका, रूस और चीन। अगर इसरो इस प्रकार का काम करता है तो यह चौथा ऐसा देश बन जाएगा जो अंतरिक्ष में मानव को भेजने की क्षमता रखता है। 12 अप्रैल 1961 को वोस्तोक रॉकेट पर सवार होकर के सोवियत संघ के यूरी गॉगरिन अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति बने थे। याद रखिएगा, यूरी गॉगरिन जो थे वो अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति थे और उनका संबंध सोवियत संघ से था। विंग कमांडर राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले एकमात्र भारतीय हैं। याद रखिएगा, जो 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को सोयुज टी इलेवन में सवार होकर सोवियत मिशन का एक पार्ट के रूप में अंतरिक्ष में गए थे। दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी और यह भारत की राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ।
अगला प्रश्न है, कौन सा देश फरवरी 2024 में तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी करेगा? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा यूएई, यानी डब्ल्यूटीओ की मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ होने वाली है? तो ये यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात में होने वाली है। तो यूएई में फरवरी 2024 में तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन की मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी करेगा। दोस्तों डब्ल्यूटीओ का बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन 12 जून से 17 जून 2022 तक जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया था। ये हर दो साल में मीटिंग होती है, तो दोस्तों इस साल स्विट्जरलैंड में और 2024 में यूएई में इसका आयोजन किया जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं डब्ल्यूटीओ की, यानी विश्व व्यापार संगठन की या वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। तो इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानबे को हुई थी और यह अर्थव्यवस्था के लिए दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय संगठन होता है। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके वर्तमान सदस्य देश हैं एक सौ चौंसठ। इसके वर्तमान महानिदेशक हैं नाइजीरिया के डॉक्टर गोजी ओकोंजो इवेला। अगला प्रश्न है, नई दिल्ली में किसने अपनी पुस्तक फिट एट एनी एज का विमोचन किया है? तो इसका विमोचन किया है एयर मार्शल पीवी अय्यर। तो दोस्तों एयर मार्शल पीवी अय्यर ने कौन सी पुस्तक लिखी है? फिट एट एनी एज। तो दोस्तों रिटायर्ड एयर मार्शल हैं पीवी अय्यर, तो उनके द्वारा फिट एट एनी एज पुस्तक को लॉन्च किया गया है, जिसमें उन्होंने अपने जीवन के बारे में कुछ ऐसे पहलू बताए हैं कि वो अभी तक इतनी उम्र में भी किस प्रकार से फिट हैं। ठीक है, उन्होंने अपनी पुस्तक में व्यायाम यानी एक्सरसाइज के महत्व को बताया है। और इस पुस्तक को किसने प्रकाशित किया है? तो ब्लूम्सबरी इंडिया के द्वारा इसे प्रकाशित किया गया है। हाल ही में जो चर्चा में रही हैं पुस्तकें, चलिए उनको डिस्कस करते हैं। फोर्जिंग मेटल, ये किसने लिखी है? पवन सी लाल ने। Beyond the misty veil temple tales of Uttarakhand, Aradhana Johari की पुस्तक है। The McMahon line, J J Singh की पुस्तक है। क्रंच टाइम, डॉक्टर श्री राम चौलिया की पुस्तक है। और अनफील्ड बैरल्स, ऋचा मिश्रा की पुस्तक है। तो दोस्तों ये हाल ही में चर्चा में रही पुस्तकें हैं, तो इनको भी आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, करीम बेंजेमा ने अपनी सेवानिवृत्ति की यानी रिटायरमेंट की घोषणा की है, वह किस खेल से संबंधित है? आंसर है इसका फुटबॉल। तो करीम बेंजेमा जो है वो फुटबॉल से रिलेटेड हैं और उन्होंने अभी रिटायरमेंट की घोषणा की है। वह किस देश के लिए खेलते थे फुटबॉल? तो वह फ्रांस के लिए खेलते थे। उन्होंने संतानवे मैचों में सैंतीस गोल अपने नाम किए हैं।
उन्होंने 2007 में अपना पहला मैच खेला था। दोस्तों यहाँ पर बात आई है फुटबॉल की, तो फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? अर्जेंटीना ने जीता है। किसको हरा करके जीता है? तो फ्रांस को हरा करके जीता है। अर्जेंटीना ने फीफा के इतिहास में अब तक कितने विश्व कप जीते हैं? तो दोस्तों तीन विश्व कप जीते हैं और यह 2022 में उसका तीसरा विश्व कप था। अगला प्रश्न है, किसने डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में प्लेटिनम आइकॉन का पुरस्कार जीता है? आंसर है इसका स्मार्ट सिटीज मिशन। तो भारत सरकार का जो स्मार्ट सिटीज मिशन है उसने डिजिटल इंडिया अवार्ड में प्लेटिनम आइकॉन का पुरस्कार जीता है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा जो स्मार्ट सिटीज मिशन चलाया जाता जा रहा है उसने डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में प्लेटिनम आइकॉन का पुरस्कार जीता है। आवास और शहरी मामलों के मंत्री याद रखिएगा हरदीप सिंह पुरी हैं। अगला प्रश्न डिस्कस करने से पहले दोस्तों डिजिटल इंडिया अवार्ड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी डिस्कस करते हैं। डिजिटल इंडिया अवार्ड 2009 में स्थापित किया गया था और यह इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा संचालित किया जाता है और दोस्तों इसका सातवां संस्करण 2022 में आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न है, विज्ञान और इंजीनियरिंग में पीएचडी करने वाले छात्रों की संख्या के मामले में भारत की रैंक क्या है? आंसर है इसका तीसरी। तो विज्ञान और इंजीनियरिंग में पीएचडी करने वालों की संख्या के मामले में भारत की रैंक तीसरी है और दोस्तों 2010 में यह रैंक सातवें स्थान पर हुआ करती थी, लेकिन 2020 में यह जो रैंक है वो तीसरे स्थान पर आ गई है। पिछले अगर हम तीन वर्षों की बात करें दोस्तों तो 2018-19 में 2511 और 2019-20 में 4003 और 2020-21 में 5629 लोग ऐसे हैं जो विज्ञान और इंजीनियरिंग में पीएचडी कर रहे हैं। और यह डाटा किसने लॉन्च किया है दोस्तों? तो यह नेशनल साइंस फाउंडेशन के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। दोस्तों नेशनल साइंस फाउंडेशन जो है वो अमेरिका की एक स्वतंत्र एजेंसी है जो विज्ञान और इंजीनियरिंग के सभी क्षेत्रों में मौलिक अनुसंधान और शिक्षा में शामिल है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है, तो ध्यान से सुनिएगा। चाहत अरोड़ा ने महिलाओं के कितने मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? आंसर है इसका 50 मीटर। इन्होंने 10 मीटर में भी यह रिकॉर्ड बनाया है, नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है और 50 मीटर में भी इन्होंने नया रिकॉर्ड बनाया है। तो भारतीय तैराक है कौन?
चाहत अरोड़ा, तो उन्होंने महिलाओं के 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है और यह रिकॉर्ड उन्होंने फिना वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 में बनाया है, जिसका आयोजन मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में किया जा रहा है। तो उन्होंने Melbourne sports and aquatic centre के 25 मीटर शॉर्ट कोर्स पूल में बत्तीस दशमलव नौ एक सेकेंड में पूरा किया है और इस प्रकार से उनका 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना है। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन। अब हम इनका रिवीजन कर लेते हैं और फिर इसके बाद आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे तो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो यह महू में खोला गया है। गुड गवर्नेंस वीक कब से कब तक मनाया जा रहा है? तो यह 19 से 25 दिसंबर तक मनाया जा रहा है। प्रोजेक्ट 75 के तहत किस पनडुब्बी को हाल ही में नौसेना में शामिल किया गया है? तो आईएनएस बागीर को शामिल किया गया है। गगनयान किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? तो यह 2024 में लॉन्च किया जाएगा। कौन सा देश फरवरी 2024 में तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी करेगा? तो यूएई करेगा। नई दिल्ली में किसने अपनी पुस्तक फिट एट एनी एज का विमोचन किया है? एयर मार्शल पीवी अय्यर ने। करीम बेंजेमा ने अपने रिटायरमेंट की घोषणा की है, वह किस खेल से रिलेटेड हैं? तो वह फुटबॉल से रिलेटेड हैं। किसने डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में प्लेटिनम आइकॉन का पुरस्कार जीता है? तो स्मार्ट सिटीज मिशन। चाहत अरोड़ा ने महिलाओं के कितने मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? 50 मीटर में। विज्ञान और इंजीनियरिंग में पीएचडी करने वालों की संख्या में भारत की रैंक क्या है? तो यह तीसरी रैंक है। दोस्तों अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। गगनयान किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? 2023, 2024, 2025 या 2026 में? जो भी इसका राइट आंसर हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐप को डाउनलोड कर लें तो वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी social media प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।